नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे channel recipelifewithparul में। आज हम बनाने वाले हैं आलू का बहुत ही टेस्टी halwa. ये देखिए, बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट और बिल्कुल मुंह में घुल जाने वाला। तो इस नवरात्रि इस टेस्टी हलवे को ज़रूर ट्राई कीजिए। रेसिपी पसंद आए तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें चाहिए उबले हुए आलू। मैंने यहाँ पर आलू को पहले से ही उबाल कर रख लिया है। मैंने यहाँ पर छः मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं और इनका छिलका निकाल कर रख लिया है। अब आलू को हाथों से अच्छे से क्रश कर देंगे। आप चाहें तो यहाँ पर आलू को कद्दूकस भी कर सकते हैं। पहले हाथों से क्रश कर लीजिए और फिर फोक की हेल्प से इसको बिल्कुल बारीक कर लेंगे। चलिए आलू तो तैयार है, अब हम इन्हें एक तरफ रख देंगे। अब हम लेंगे एक कढ़ाई, उसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। जब घी अच्छे से मेल्ट हो जाए, गर्म हो जाए, तब आलू को भी इसमें डाल देंगे। अब आलू को घी में अच्छे से भून लेंगे। आलू को चलाते हुए घी में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। आलू को घी में भूनने से हलवे का टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। आप चाहें तो यहाँ पर घी की क्वांटिटी थोड़ी सी कम कर सकते हैं। तीन से चार मिनट तक आलू को अच्छे से घी में भूनते रहेंगे और चलाते रहेंगे। दूसरी तरफ हम लेंगे एक पैन, उसमें एक गिलास दूध डालेंगे और इसमें एक उबाल लगा लेंगे। हमें यहाँ पर आलू को तीन से चार मिनट के लिए भूनना होता है। ध्यान रखिए आलू का कलर बिल्कुल भी चेंज ना हो। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम रखते हुए ही हम आलू को भूनेंगे। तीन से चार मिनट बाद आलू अच्छे से पक जाएंगे और इसमें से घी भी रिलीज़ हो जाएगा। तब हम इसमें डालेंगे चीनी। छः मीडियम साइज़ के आलू के लिए मैंने यहाँ पर 200 ग्राम चीनी ली है। अगर आप मीठा कम खाना पसंद करते हैं तो आप चीनी को थोड़ा सा कम कर लीजिए। अब चीनी को भी आलू के साथ में अच्छे से भून लेना है। गैस की फ्लेम को लो टू मीडियम ही रखेंगे। अब जो हमने दूसरी तरफ दूध उबलने के लिए रखा है उसमें हम थोड़े से केसर के धागे डाल देंगे। केसर के धागे डालने से हलवे का कलर बहुत ही ज़्यादा अच्छा आता है। देखिए, चीनी डालने से halwa पहले से काफ़ी पतला हो गया है। हलवे को चलाते रहेंगे और दूसरी तरफ हमारा जो दूध है वो भी अच्छे से उबल गया है। अब गैस की फ्लेम को ऑफ कर देंगे।
आलू के हलवे के लिए हम नॉर्मल टेम्परेचर का दूध भी ले सकते हैं, लेकिन हमने यहाँ पर केसर के धागों का भी यूज़ किया है। अगर हम गर्म दूध में केसर के धागे डालते हैं तो उसका कलर बहुत अच्छा आता है। आप देख सकते हैं हलवे ने काफ़ी घी रिलीज़ कर दिया है और चीनी भी अच्छे से मेल्ट हो गई है और वो पहले से कहीं ज़्यादा गाढ़ा हो गया है। अब जो हमने दूध बनाकर रखा है वो हम इसमें डाल देंगे। अब हलवे को अच्छे से मिक्स कर देंगे और इसे पकाते रहेंगे। आप देखेंगे तीन से चार मिनट में ही दूध हलवे में अच्छे से मिक्स हो जाएगा और ये बिल्कुल दानेदार बन जाएगा। अगर आप इस तरीके से आलू का हलवा बनाएँगे तो वो बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनेगा। अभी आपको ये सफ़ेद दिख रहा होगा, लेकिन जैसे जैसे ये बनता जाएगा, पकता जाएगा, जो हमने इसमें केसर के धागे डाले हैं वो अपना कलर छोड़ते रहेंगे। साथ ही में मैंने यहाँ पर थोड़े से ड्राई फ्रूट्स को भी ऐड कर दिया है। आप देख सकते हैं आलू ने सारा दूध अपने में अब्सॉर्ब कर लिया है। जैसे जैसे हलवा पकता रहेगा इसका बहुत ही अच्छा येलो कलर आता रहेगा। अभी हमें हलवे को और पकाना होगा जब तक कि इसमें से घी ना रिलीज़ होने लगे। अभी हम इसे एक से दो मिनट और पकाएंगे। लीजिए, दो मिनट तक पकाने के बाद ये कितना अच्छे से टाइट हो गया है। देखिए कितना अच्छा इसमें कलर आया है। देखने में जितना सुंदर लग रहा है उससे कहीं ज़्यादा ये खाने में टेस्टी बना है और इसकी खुशबू का तो कोई जवाब ही नहीं है। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बिल्कुल परफेक्ट हलवा बनकर तैयार हुआ है। देखिए इसने अच्छे से घी भी छोड़ दिया है। इसका मतलब हमारा हलवा बिल्कुल रेडी है। देखिए हलवा ठंडा होने के बाद पहले से कहीं ज़्यादा टाइट हो गया है। I hope आपको इसे देखकर ही खाने का मन कर रहा होगा। बहुत ही आसान तरीके से बहुत ही ज़्यादा टेस्टी हलवा बनकर तैयार हो जाता है। अगर आपने ये हलवा एक बार बना लिया ना तो आप इस हलवे को बार-बार खाना पसंद करेंगे। I hope आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आई होगी। तो जल्दी से video को लाइक कीजिए, फैमिली फ्रेंड्स में शेयर कीजिए और जो हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं, फर्स्ट टाइम हमारी रेसिपी देख रहे हैं, वो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो फिर मिलते हैं नई और टेस्टी रेसिपी के साथ। Thank you for watching.